छुट्टी के दिन बच्चों ने लगाई दौड़। mumbai में हाफमेरेथॉन का आयोजन, इकतालीस स्कूलों के बच्चों ने लिया हिस्सा, हजारों छात्रों ने प्रतियोगिता में लिया भाग। उन्नीस सौ छिहत्तर से लगातार शिक्षा को बढ़ावा देने वाली रॉयल इंटरनेशनल ग्रुप के अंतर्गत आने वाली सेंट लॉरेंस स्कूल की तरफ से हाफमेरेथॉन का आयोजन किया गया।
Today, today is a very special day. Today is the hundred fifty-eighth Ryan Mini Marathon, and we are here in Borivali in Mumbai, and it is my privilege to be here this morning. I want to extend greetings and thanks to all of our eminent guests, our alumni, our friends who are here, our well-wishers who are here. Thank you for sparing your time this morning. I know it is a Sunday morning, but thank you for being here, encouraging all of our students. Just in the morning, we had a team of uh, Navy officers who were here to encourage and motivate, and we salute the Navy and the armed services for their service to the nation and to all of us citizens that we enjoy our freedom every single day. I want to thank all of the police, all of the authorities that have helped in organizing the event today, our doctors, our nurses, our ambulances, the hospitals, all who have been involved. Dear children, I want to give a, give a loud applause, firstly, to each and every one of you, all of the participants.
दौड़ के साथ साथ स्कूल के प्रांगण में सांस्कृतिक और डांस कंपटीशन रखा गया है। दौड़ में नालासोपारा की सेंट एलॉयसियस स्कूल फर्स्ट और अंधेरी के सेंट जेवियर्स के बच्चे आए सेकंड।
आइए वहां चलते हैं, उठाते हैं बच्चों के कार्यक्रम का लुत्फ।
लगातार इक्कीस साल से मिनीथॉन का आयोजन करने वाली सेंट लॉरेंस स्कूल की इस बार भी आयोजन किया गया। इस आयोजन में भाग लेने वाले इक्कीस स्कूल थे, जिसमें से अंधेरी के सेंट जेवियर्स दू, दूसरे नंबर पर आई है। और इस दूसरे नंबर पर आने वाले बच्चे हमारे साथ में हैं। हम उनसे जानते हैं कि ये कैसा फील करें, कैसा महसूस कर रही हैं। पहले तो सबसे पहले आपको ढेर सारी शुभकामनाएं और अपना आप नाम बताइए और इस दूसरी कंपटीशन में आपने भाग लिया और दूसरे नंबर पे आई हैं, तो कैसा महसूस कर रही हैं?
मेरा नाम पूजा कुमावत है। मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। डॉक्टर ए एफ पिंटो और ग्रेस पिंटो और रायन पिंटो ने जो आयोजन किया है उससे मैं बहुत खुश हूँ। मेरे स्कूल के principal Juliet ma'am, Lloyd sir, supervisor और मेरे पी टी टीचर ने मुझे ये आयोजन के लिए हिस्सा लेने में मेरा मेरे को दिया, उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। मैं जीत के बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ।
पूजा जी, आप इस आयोजन में कितने सालों से भाग ले रही हैं?
तीन साल से।
तीन साल से। तो इस तीन साल में आप पहली बार दूसरे नंबर पे आई हैं या इसके पहले भी फर्स्ट या सेकंड आ चुकी हैं या थर्ड आ चुकी हैं?
पहली बार आई हूँ।
तो कैसा महसूस कर रही हैं, गर्व महसूस हो रहा है या अगली बार फर्स्ट आना इसके लिए और प्रयास करना पड़ेगा आपको?
और प्रयास करना है फर्स्ट आने के लिए।
तो ये दूसरे नंबर पे आने के लिए किसको धन्यवाद है? ये जो ट्रॉफी आपको मिली है, आप किसको वो करना चाहेंगे कि इनके कारण, या टीचर को या माँ बाप को या मम्मा को या पापा को?
हाँ, हमारे स्कूल के प्रिंसिपल को और मेरे मॉम को करना चाहे।
Andheri east Saint Xavier's school के प्रिंसिपल हमारे साथ में है और बच्चों को उत्साहित करना उनका काम है और बच्चों को हमेशा उत्साहित करती रही हैं। अभी उत्साहित करते करते दूसरे नंबर पर आ गई हैं और इनका टारगेट फर्स्ट नंबर पर होगा। हम पहले तो इनका नाम जानेंगे और उन और जानते हैं कि ये बच्चों को आगे फर्स्ट नंबर पे आने के लिए आगे अगले साल क्या करेंगे।
मेरा नाम जूलियट कुट मेरा नाम जूलियट कुटिनो है और मैं सेंट जेवियर्स की हेडमिस्ट्रेस हूँ। ये साल तो दूसरा नंबर पे है, अगले साल श्योरली अपना पहला नंबर हो जाएगा, क्योंकि मेरे बच्चे जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं बहुत इंथुजियास्टिक है और उत्साहित उत्साहित है कि उन लोग आगे जाएं।
इस बार आप दूसरे नंबर पे आई हैं और अगले साल पहले नंबर पाने के लिए क्या मतलब ऐसा कुछ बच्चों को क्या ऐसा करेंगे जो पहले नंबर पे आए?
बच्चों को और ज़्यादा प्रैक्टिस देंगे। और हम एक्चुअली अपना चेयरमैन सर और मैडम को बहुत थैंकफुल है कि हम लोग को ये प्लेटफॉर्म दिया आगे, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म की वजह से अपना बहुत सारे बच्चे आगे आ सकते हैं। तो
शिक्षा के साथ साथ में स्पोर्ट पर ध्यान देना और साथ साथ में स्वास्थ्य को लेकर के ध्यान देना, ये बच्चों का सबसे बड़ा टीचर या माँ बाप को कर्तव्य बनता है। उसके लिए क्या स्कूल मतलब ये नहीं जान माने मानता कि स्पोर्ट पर भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए?
ऑफ कोर्स ये तो बहुत सारा ये तो ज़रूरी है, शिक्षा के साथ स्पोर्ट्स भी ज़रूरी है। और अपना चेयरमैन सर कभी भी इसमें फोकस कर रहे हैं कि बच्चे ज़्यादा और ज़्यादा स्पोर्ट्स में पार्ट ले और बच्चे आगे आए। Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद आपको मैडम जी। और लगातार शिक्षा के साथ में स्पोर्ट को सरकार और जगह जगह पे एन जी ओ बढ़ावा देते रहते हैं। साथ ही स्वास्थ्य को लेकर भी चेयर साहब जब हमसे बात किए और स्वास्थ्य को लेकर भी उन्होंने बोला कि ध्यान देना चाहिए। और हम आगे जो फर्स्ट प्राइज़ जीते हैं उनसे भी बात करेंगे। इक्कीस साल से लगातार मिनी थॉन का आयोजन करने वाली सेंट लॉरेंस स्कूल इस बार भी आयोजन किया था, जिसमें इकतालीस स्कूलों ने भाग लिया था और इसमें फर्स्ट प्राइज जीतने वाली जो स्कूल है वो नालासोपारा की सेंट लॉरेंस है, जो बच्चों का मन मनोबल बढ़ाते हुए फर्स्ट प्राइज़ जीता है। और इस फर्स्ट प्राइज़ जीतने वाले बच्चे हमारे साथ में हैं, हम उनसे जानते हैं कि कैसा ये महसूस कर रहे हैं और आगे का पड़ाव इनका कैसा होगा। पहले सबसे पहले तो आपको ढेर सारी शुभकामनाएं इस जीत के लिए।
Thank you.
पहले तो अपना आप नाम बताइए।
मेरा नाम निधि पुजारी है। मैं Saint Aloysius high school Nalasopara से हूँ।
आप ये फर्स्ट प्राइज़ जीती हैं, ये कैसा महसूस लग रहा है आपको, कैसा महसूस हो कर रही हैं आप?
हमें बहुत अच्छा लग रहा है और हम स्पेशल thanks बोलना चाहते हैं हमारे चेयरमैन सर को, मैडम ग्रेस पिंटो और सी ई ओ रायन सर और हमारे सभी सुपरवाइजर्स, प्रिंसिपल मैम्स, कोचेस और सब लोग हम thanks बोलना चाहते हैं।
आप ये जो ट्रॉफी आप जीती हुई हैं फर्स्ट प्राइज़ मिनीथॉन में, ये प्राइज़ किसको आप देना चाहेंगी, मम्मी पापा को या टीचर को या जो आपके ग्रुप हैं उनको?
मैं अपने स्कूल को देना चाहती हूँ क्योंकि हमारे स्कूल ने हमें एनकरेज किया है इस मौके पर आने के लिए।
तो ये इसके लिए धन धन्यवाद, thank you किसको कहना चाहेंगे?
मैं इस सब thank you हमारे स्कूल को एक स्कूल को कहना चाहती हूँ, क्योंकि उन्हें ही हमने उनको उन्हें हमको इन इन्हें एनकरेज करके इस मौके पर भेजा है।
मिनीथॉन में शामिल होने वाले कुछ और बच्चे हमारे साथ में हैं, मैं उनसे जानते हैं कि ये शामिल हुए मिनीथॉन में। सुबह सुबह आप कितने बजे घर से निकले थे?
साढ़े चार बजे।
साढ़े चार बजे। कहाँ रहते हैं आप?
मैं नालासोपारा।
नालासोपारा। इस मिनीथॉन में शामिल हो तो कैसा लग रहा है आपको?
बहुत गर्व महसूस हो रहा है इस मैराथन में शामिल होने।
तो आगे का पड़ाव क्या होगा आपका?
आगे का पड़ाव ये रहेगा कि और और बेहतर बेहतर करूँ इससे और और स्कूल को हर साल फर्स्ट प्राइज़।
और बच्चे भी हमारे साथ में, हम उनसे जानते हैं। क्या पहले तो अपना नाम बताइए आप।
मेरा नाम सुजल आमले है। मैं
आप मिनीथॉन में शामिल हुए थे तो कैसा लग रहा था आपको?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा था अपने स्कूल के लिए भागने के लिए।
स्कूल के लिए भागने के लिए। तो इसमें स्पोर्ट में आप कैसा चाहेंगे कि आप नंबर वन आए या और इंडिया लेवल पे आप जाएं, ऐसा आपको लगता है कि आप इंडिया नंबर पे जाएंगे?
हाँ, लगता तो है, पर अगर सबकी दुआ हो तो जा सकता हूँ इंटरनेशनल।
आपने फर्स्ट प्राइज जीता हुआ है तो किसको धन्यवाद कहेंगे?
मैं अपने कोच राम सर को धन्यवाद कहने का।
ओके, तो सारा धन्यवाद कोच और टीचरों को जा रहा है। और हमारे साथ में है स्कूल की सुपरवाइज़र, सबसे पहले उनको हम धन्यवाद कहेंगे और उनकी उनको शुक्रिया अदा करेंगे और उनको उनसे जानते हैं कि मनोबल बढ़ाने के लिए बच्चों का ये क्या एनर्जी, आप क्या खाती हैं, क्या बताइए।
हमारे बच्चे हमेशा अच्छा परफॉर्म करते हैं और इसका सबसे ज़्यादा श्रेय हमारे chairman sir doctor A F Pinto, हमारी managing director madam Grace Pinto और सी ई ओ रायन सर को जाता है। आज उनकी ही ये दिग्दृष्टि दिव्य दृष्टि है जिसकी वजह से हमारे बच्चे हर एक क्षेत्र में आगे बढ़ते हैं। उनको कोचेस हैं, पी टी टीचर्स हैं, वो सबकी तरफ से उनको बहुत सारा परिश्रम, उनके भी परिश्रम रहते हैं जिसकी वजह से आज उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया और ये ट्रॉफी जीती।
इस मिनीथॉन में बारह हज़ार बच्चों ने भाग लिया था और इकतालीस स्कूलों ने, उसमें नालासोपारा ही फर्स्ट प्राइज आया, क्यों ऐसा?
क्योंकि नालासोपारा के बच्चे बहुत परिश्रमी हैं, वो हर एक चीज़ मन लगा के करते हैं जिसकी वजह से उन्हें सब हमेशा सफलता हासिल होती है।
तो आगे का बच्चों का पड़ाव, आप वहाँ के सुपरवाइज़र हैं, पूरा मैनेज देखती हैं, तो किस तरीके से उनको क्या खाना मतलब बोलती हैं कि ये खाना चाहिए, स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा?
हम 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 हमेशा उनको समय समय पर बताते रहते हैं क्या उनके लिए अच्छा है। उनके कोचेज़ हैं, पी टी टीचर्स हैं, वो कई बार पेरेंट्स को बुलाते हैं और उन्हें बताते हैं कि उनको रोज़ के खाने में उनको क्या-क्या शामिल करना चाहिए जिनसे उनकी शक्ति बढ़े और उनका स्टैमिना बढ़े।
ये जो नालासोपारा सेंट एलोसियस स्कूल है, कितने सालों से इस मिनीथॉन में भाग ले रहे हैं?
जब से शुरू हुआ है तब से भाग ले रहा है और मुझे लगता है पिछले तेरह चौदह साल से हमें ही ये फर्स्ट प्लेस मिल रहा है।
फर्स्ट प्राइज आप चार से चौदह साल से जीत रही हैं, ये तो बड़ी कामयाबी है आपके लिए और स्कूल के लिए। वहाँ के बच्चे बहुत तेज़ तर्राक निकलते होंगे। तो आगे बच्चों को, आपके साथ में बच्चे भी हैं, उनके उनको क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि हमेशा परिश्रम करते रहो, सफलता ज़रूर मिलेगी।
ये हमारे साथ में थी नालासोपारा सेंट लुइस स्कूल की सुपरवाइज़र, जिन्होंने कहा बच्चों को शिक्षा के साथ साथ स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना चाहिए और हम लगातार चौदह साल से ट्रॉफी जीत रहे हैं और आगे भी यही मनोकामना करते हैं कि आगे भी बच्चे ये ट्रॉफी जीतते रहें। स्कूल द्वारा इक्कीस साल से आयोजित हाफमेरेथॉन प्रतियोगिता में हजारों बच्चों ने हिस्सा लिया है। जहां लगातार शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर केंद्र और राज्य सरकारें काम करती आ रही हैं, वहीं एक पूरे देश में एक ऐसा ग्रुप है जो शिक्षा को काफ़ी बढ़ावा देता है, वो है आर्यन इंटरनेशनल ग्रुप। उसके सी ई ओ रायन पिंटो जी हमारे साथ में हैं, जो शिक्षा को लेकर के हमारे साथ में बात करेंगे। नाइनटीन सेवेंटी सिक्स से लगातार शिक्षा को बढ़ाना देने वाले ग्रुप रायन इंटरनेशनल पूरे देश में एक सौ छियासी स्कूलें खोल चुकी है। वो उनके सी ई ओ रायन पिंटो जी हमारे साथ में हैं, जो हमारे साथ में बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आज बोरीवली आपके ब्रांच में मिनी मैराथन का आयोजन किया गया है, उस पर वो कैसा महसूस करते हैं आप?
Um, इस साल ये हमारी twenty fifth twenty first year है। बीस साल से ये हमारा कार्यक्रम uh, हो रहा है और आज जो हुआ है एक सौ अट्ठावन मिनीथॉन का प्रोग्राम आयोजित हुआ है और इस साल और बड़ा हुआ है। uh, हमारे यहाँ mumbai के पचास स्कूलों से ज़्यादा बच्चे आए हैं और ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है।
जहाँ तक मुझे जानकारी मिली है, अब तक पैंसठ जो है रेसेस हो चुकी हैं, उसमें सेवेंटी सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा बच्चों ने भाग लिया है। तो ये बड़ा एक आयोजन आप हर साल करते हैं, तो इसके लिए मतलब जनता को क्या मैसेज देना चाहते हैं आप?
ये हम प्रमोट करना चाहते हैं हमारे बच्चों द्वारा कि हेल्थी लिविंग और फिटनेस ज़िंदगी लिए कितनी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आजकल हमारी ज़िंदगी इतनी बिजी होती है और ज़्यादा से ज़्यादा हम हमारे बच्चों द्वारा हम जीते हैं। तो हमारे पेरेंट्स को और हमारे कम्युनिटी को यही मैसेज देना चाहते हैं कि फिटनेस और हेल्थी लिविंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
जब आप स्वास्थ्य और शिक्षा की बात करते हैं, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स से लगातार आर्यन इंटरनेशनल ग्रुप बढ़ता जा रहा है, एक सौ छियासी पूरे देश में स्कूल में है। इतने बड़े लेवल पे सोच आपके जो भी हैं ग्रैंड मदर दादा जो भी है, तो ये सोच आई कहाँ से कि इतने बड़े शिक्षा को लेकर के बढ़ावा देने के लिए?
It is only favour of Jesus and हमारे चेयरमैन डॉक्टर एफ पिंटो और managing director madam Grace Pinto, उनका ये विजन था जो परमेश्वर ने उनको दिया और uh, उनका जो पैशन है, दोनों टीचर्स रहे और ये पैशन द्वारा uh, ये सारे स्कूल स्टार्ट हुए।
मैं जहाँ तक मुझे मालूम है कि बहुत सारे अवार्ड भी, इंटरनेशनल अवार्ड भी दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार सोलह में आपको बहुत सारे मिले हैं, तो क्या आप गर्व गर्व महसूस करते हैं अवार्ड के लिए? आप
ऑफ कोर्स ज़रूर गर्व महसूस करते हैं और uh, हमारे ये जो अभी ऑलमोस्ट uh, दो सौ से ऊपर ग्लोबल अवार्ड्स हमें दिए गए हैं अलग अलग कैटेगरीज में, और हम सिर्फ परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं क्योंकि ये परमेश्वर का then है हमारे लिए और हमारे सब पेरेंट्स, स्टूडेंट्स और हमारे सारी टीम, ये सो हमारे जो स्कूलों हैं, हम अपनी टीम के द्वारा साथ साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो we are very proud of our team and our parents and we are very grateful for their support.
एक सौ छियासी स्कूल जो हैं आपके पूरे देश में, उसमें कितने बच्चे अभी तक लगभग होंगे, अगर कुछ एक आंकड़ा आप बता सकते हैं तो?
Um, नंबर तो बहुत बड़ा है, um, मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट अभी चालीस साल पकड़ के um, हर साल ग्रेजुएट होते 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 मुझे लगता है ऑलमोस्ट um, पाँच लाख अभी बच्चे अलुमनाई हैं पूरे देश में और वर्ल्ड में।
एक बड़ा संख्या आपने बताया है, इतनी बड़ी शिक्षा एक ग्रुप अगर दे रहा है तो बड़ी बात है। शिक्षा, हर आदमी का शिक्षा और स्वास्थ्य मूल सुविधाएं होती हैं। ये शिक्षा को बढ़ावा देना, क्या स्वास्थ्य में भी आप कभी विचार मतलब कभी करते हैं कि भाई स्वास्थ्य भी लोगों को देना चाहिए ऐसा?
ज़रूर, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि आ, हम ध्यान देते हैं हमारे बच्चों का ओवरऑल डेवलपमेंट और एकेडमिक डेवलपमेंट के लिए फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट बहुत ही ज़रूरी है। तो इसी द्वारा हम ऐसे कार्यक्रम करते रहेंगे और हम प्रमोट करेंगे हमारे बच्चे की आगे बढ़ के स्वस्थ जीवन जिए।
एक बड़ा ग्रुप का आप सी ई ओ हैं, इस बड़े ग्रुप के आप सी ई ओ की जिम्मेदारी निभा रहे हैं आप, और एक सौ छियासी स्कूल संभालना तो एक बड़ी जिम्मेदारी होती है, तो कितना समय आप निकाल पाते हैं?
आ, समय तो काफ़ी नहीं है। <laughs> Time is always less, but it is only uh, favor of God and the blessing of my parents. मेरे माता पिता, उनकी वजह से मैं यहाँ हूँ और बहुत सारे काम करने हैं और बहुत सारे काम सीखने हैं, तो आगे बढ़ के करेंगे।
आज मिनीथॉन का आयोजन किया गया और बड़ी संख्या में बच्चों ने भाग लिया है, और क्या उसमें कभी उद्योगपति हों या सेलिब्रिटी हों तो ऐसे आयोजन में मिनीथॉन में कभी भाग ऐसे लेते हैं आप या उनको बुलाते हैं ऐसा?
ज़रूर, हम स्पेशल जजेस को बुलाते हैं, स्पेशल गेस्ट को बुलाते हैं। आज यहाँ हमारे नेवी ऑफिसर्स आए हैं और पुलिस से आए हैं और हमारे काफ़ी national level players, hockey, cyclist, runners वगैरह वो भी यहाँ आए हैं, ताकि ये सब सेलिब्रिटीज़ और ये सब जो स्पेशल गेस्ट है हमारे बच्चों को मोटिवेट करें, क्योंकि उनकी शुरुआत भी कहाँ ना कहाँ स्कूलों में इधर किधर कौन से एकेडमी शुरुआत हुई थी, तो हम बुलाते हैं ताकि हमारे बच्चे मोटिवेट हो सके।
आज का जो मिनीथॉन का आयोजन किया गया ये कितने किलोमीटर का था और कितने बच्चों ने इसमें भाग लिया?
टोटल लगभग पंद्रह हज़ार बच्चों ने भाग लिया और अलग अलग कैटेगरीज थे, under twelve, under fourteen, under sixteen, boys और गर्ल्स। तो the range was between two to three kilometres.
Minithon आयोजन को लेकर के बच्चों में कितनी उत्साह होती है ये देखने को मिलता है। तो आज में आज में जो आपने मनोबल बढ़ाने के लिए बच्चों का आप आए हुए हैं, तो उसके लिए क्या बच्चों को संदेश देना चाहेंगे?
यही देना चाहता हूँ कि as they say, health is wealth, and we want you to live a very healthy and a wealthy life, and fitness and a, um, a good lifestyle is very important for your development. Wish you all the very best and God bless.
ये हमारे साथ में थे आर्यन इंटरनेशनल ग्रुप के सी ई ओ आर्यन पिंटो जी, जिन्होंने कहा शिक्षा और स्वास्थ्य देश के लिए बेहद बहुत ज़रूरी है और बच्चों का मनोबल बढ़ाने के लिए आए यहाँ पे समय निकाल करके। कैमरामैन यशवंत पटेल के साथ Jitendra Mishra, in twenty four news, Mumbai.